दुनिया में कहां से शुरुवात हुई नेटवर्क मार्केटिंग की? किसने आविश्कार किया होगा नेटवर्क मार्केटिंग का? कौन थे वो लोग जिसने सबसे पहले नेटवर्क मार्केटिंग को जोईन करा होगा? दुनिया की सबसे पहली network marketing company कौन सी थी क्या आपके दिमाग में भी यही सब सवाल चलते हैं और आप जानना चाहते हैं कि इन सभी सवालों के जवाब क्या होंगे तो बने रही है हमारे साथ इस वीडियो के end तक Hello everyone, आप सभी का स्वागत है network marketing series 1 episode 2 में जैसे कि आपको पहले भी बताया था आप सभी के लिए हम एक brand new series लेकर आ रहे हैं network marketing जिसमें कुल 6 episodes होंगे पहले episode में आपने जाना था that what is direct selling, network marketing and multi-level marketing और आज के हमारे इस episode में, second episode में आप जान सिखेंगे from the history to the future of network marketing तो पिछले episode की जो हमने बात की थी, उसमें detailed information आपने जानी थी network marketing और direct selling के बारे में जिसका link इस video के description box में available है, आप check out कर सकते हैं आज आपको आपके सभी सवालों के जवाब इस video में मिलने वाले हैं आज की ये video दो तरहें के लोगों के लिए बहुत ज्यादा important है आते हैं, तो ये video आप जरूर देखिए, क्योंकि आपको इसमें बहुत कुछ ऐसा जानने को मिलेगा जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा ये सिलसिला शुरू होता है सन 1886 में, विश्व की पहली direct selling company Avon थी, जिसका गर्थन सन 1886 New York United States में हुआ था यहां से लोगों ने network marketing को जानना शुरू किया जबकि direct selling की शुरूआत, 73 years पहले ही हो चुकी थी ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि Amore और Avon, they both came up with beauty products और उस समय, लोगों के लिए beauty को लेकर इतना aware नहीं थे मगर इसी बीच, Karl Renberg, जो कि चाइना से belong करते हैं he developed his vitamin products in 1930 because he realized कि लोगों की life में nutrition की कितनी कमी है और लोगों के अंदर उस nutrition को पूरा करने की कितनी जादा जरूरत है और वो यह जानते थे कि इस समय लोग fast food की तरफ जादा जा रही हैं तो आने वाले समय में उनकी body के अंदर nutrients, vitamins और minerals की की कमी होगी इस बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने अपना ही product develop किया कुछ समय की research के बाद उन्होंने देखा कि United States में लोग बहुत ज्यादा fast food को prefer कर रहे हैं because उनके पास time ही नहीं है खाना बनाने का और खाने को time देने का तो उन्होंने 1934 में decision लिया कि वो अपनी company को California ले जाकर और ज्यादा expose करेंगे और उन्होंने उस company का नाम रखा California vitamins लोगों को उनके products काफी अच्छे लगे क्योंकि उनको results आ रहे थे और उनके products को काफी लोगोंने अपनी daily use के अंदर use करना शुरू कर दिया शुरू के 5 सालों के अंदर काल रेंबग ने देखा कि उनकी company की growth दो reasons से हो रही थी पहली result of his products और दूसरा publicity यकीन मानिये 5 साल बिना किसी advertisement के लोगों तक उनके products बहुत आसानी से पहुँच रहे थे जिससे लोगों को और उन्हें बहतरीन results मिल रहे थे तो उन्होंने सोचा कि क्यों आप company को rebrand किया जाए और उन्होंने 1939 में company का नाम change करके neutralite रख दिया और साथ ही उन्होंने market में direct selling को follow किया जहां पर एक आम आदमी लोगों को refer करके products से एक अच्छा commission और अच्छा पैसा कमा सकता है तो उन्होंने door-to-door selling को एक new turn दिया जिसे आज हम direct selling और network marketing के नाम से जानते हैं Lee S. Martinger और William S. Castlebury, they are the first two people who became the exclusive national distributors of the neutralite company ये सिलसिला फिर आगे बढ़ा और एक आम आदमी को अच्छा मुनापा होने लगा करीब 10 साल के बाद कुछ लोगों ने neutralite पर जूटे प्रचार का आरोप लगा दिया FDA, US Food and Drug Administration तक ये report पहुंची और FDA ने action लेना शुरू कर दिया मगर उसी बीच दो लोगों ने neutralite को जॉइन करा जिनका नाम J. Van Andal और Richard D. Voss था ये दो ऐसे distributors थे जुन्होंने neutralite में rapid growth की मगर कुछ ही सालों में neutralite ने दीरे-दीरे वापस अपने कदम traditional market की तरफ बढ़ाने शुरू कर दिये J. Van Andal और Richard D. Voss डारेक्ट सेलिंग की potential को समझ गय थे और उन्हें ये भी समझ आ गया था कि किस वज़ा से आज neutralite वापस traditional market की तरफ जा रही है दोने ने decision लिया और 1959 में introduce करी the American way और इस company ने एक नए तरीके से market में entry की और इन्होंने beauty products को ना लाकर एक different तरीके से अपनी company को market में launch किया home care products के साथ कुछ समय बाद company को rebrand करा गया और आज आप उसे MV के नाम से जानते हैं और कुछी समय में MV ने market में इतनी अच्छी growth की कि उसोंने उसके बाद अपने कुछ health products को market में launch करने के बारे में सोचा और इसलिए 1972 में MV ने neutralite की कुछ controlling powers को खरीदा और ठीक 22 साल बाद यानी 1994 में MV ने neutralite को 100% control करना शुरू कर दिया और इस तरह से network marketing की journey आगे बढ़ती गई उसके बाद काफी सारी companies MV से inspired होकर market में आई MV ने बहुत अच्छी growth की और एक time बाद MV becomes a multinational company और उसके बाद 5th में 1998 में MV launch हुई इंडिया के अंदर और इंडियन्स के लिए ये एक बिल्कुल नया concept था शुरू में लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये है क्या लेकिन दीरे दीरे जैसे ही company के seminars शुरू होने लगे तब लोगों को पता चला कि exactly a direct selling model है क्या जहां पर आप आसानी से पार्ट टाइम करके कुछ पैसा कमा सकते हैं तो कुछ लोगों ने बिजनस शुरू भी किया और MV की distributor बनने पर आपको एक kit मिलती थी जिसका तकरीवन price कुछ 4500 हुआ करता था जिसमें आपको कुछ home care और personal care products मिलते थे काफी लोगों ने MV की distributorship ली पैसा कमाया अब इंडिया में जगा जगा पर company के seminar शुरू हुए और लोगों को मालूम पढ़ने लगा कि exactly यह है क्या यह लोगों की mentality बन गई थी कि आप ऐसे पैसा कमा सकते हैं या नहीं कमा सकते कुछ लोग एमवे के साथ जुड़े रहे लेकिन कुछ लोगों ने quit भी किया अब मार्केट में कुछ लोगों ने देखा कि लोग products को लेकर negative हो रहे है because of their pricing तो लोगों ने अपनी चिटफंड companies चालू कर दी जैसे कि Speak Asia, Sahara और भी ऐसी बहुत सारी companies market में आई थी जिन्होंने लोगों को लालश दिया कि आपको सिर्फ company को promote करना है जिससे आप पैसे बना सकते हैं आपको कोई product promote करने की ज़रूरत नहीं है अब यहाँ पर लोगों को कम टाइम में ज्यादा पैसे मिलने का लालश दिया गया जिससे लोग उन चिटफंड companies के अंदर जाकर अपने आपको enroll करने लगे अब यहाँ पर लोगों को कम टाइम में ज्यादा पैसा आता हुआ दिख रहा था मगर लोगों को reality नहीं पता था कि यहाँ पर company लोगों का ही पैसा उनहीं को दे रही है लेकिन घुमा कर जैसे ही speak asia बंध हुई तो लोगों का पैसा दूबा और काफी लोगों ने suicide भी किया यहाँ पर network marketing का नाम खराब हुआ direct selling company को बहुत ज़्यादा बदनाम किया गया कि यहाँ पर chit fund companies आती हैं लोग जूट बोलके आपसे पैसे लेते हैं वगेरा वगेरा लेकिन direct selling model को असलियत में किसी ने जाना नहीं था लेकिन आरोप और प्रत्यारोप चालू हो गए थे और इसी बीच ऐसी बहुत सी companies आई जिनोंने लोगों का पैसा लिया और पैसा लेकर खुद को दिवाल या घुशुत कर दिया और ऐसे लोगों के करोडोर उपर डूब गए अब लोगों का विश्वास उठने लगा था direct selling से मगर अभी भी लोगों को direct selling पता नहीं था कि reality में कहते किसको हैं और Amway, Avon, Audiflame इत्यादी जैसी companies को बहुत ज्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ा क्योंकि इससे बहुत सारे लोग negative हो रहे थे इसलिए इन companies ने IDSA मतलब Indian Direct Selling Association जो की एक autonomous body है उसका गठन किया जो की direct selling industry से गंदी मचलियों जैसे की chit fund companies को अलग करने का काम करती है और इसी के साथ government को इस industry के लिए influence भी कर रही है IDSA के उपर पूरी एक detailed वीडियो हमने आप सभी के लिए बनाई है तो आप चाहें तो इस वीडियो को pause करके उस वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि उसका link इस वीडियो के description box में available है तो देखी आपने वीडियो अब शायद आप समझ सके होंगे कि direct selling में IDSA काम क्या कर रही है ये तो थी past की बात अब हम बात करते हैं कि present में direct selling में चल क्या रहा है जैसे कि आप सभी जानते हैं कि industry के negative और positive दोनों aspects होते हैं हर एक industry के और ये हर एक industry का rule भी है और कुछ इसी तरहा network marketing industry जो आज बहुत तेजी से ग्रो कर रही है जिसे आज लोग बहुत अच्छे से जान रहे हैं कुछ वैसे ही आज हर तरफ एक new company शुरू होती जा रही है और लोगों को लालश देती है कि click करिये और पैसा कमाईए या सिर्फ आपको एक bike लेनी है और लोगों को bike दिलवानी है और आपको दिन दो गुना रात चो गुना पैसा आने लगेगा क्या आपने कभी practically सोचा है कि ये सब possible है या नहीं आप सभी जानते हैं लेकिन फिर भी लोगों के बहकावे में आ जाते हैं और इसलिए Government of India ने 9th September 2016 में Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution of Consumer Affairs ने जारी की guidelines ताकि इस तरह की companies को शुरू होने से पहले ही बंद करा जा सके ताकि लोगों को अपने हितों के बारे में पता हो ताकि लोग किसी भी company को join करने से पहले ये जान ले कि क्या company direct selling guidelines को follow कर रही है या नहीं अब आप सोचेंगे मगर आज भी market में आसी बहुत सारी companies हैं जो ऐसा काम कर रही हैं तो जराब मेरा आख से सिर्फ यही कहना है कि किसी भी company को join करने से पहले आप नीचे description box में दिये गई जो link है जिसके अंदर network marketing की पूरी playlist है आप उसको एक बार जरूर देखें और उन guidelines को बहुत ध्यान से पढ़ें और company as per guidelines rule follow कर रही है या नहीं उसे भी जरूर जाने अगर आप आज किसी company में काम कर रहे हैं जो कि guidelines को follow कर रही है तो बहुत बहुत मुबारक हो कि आप direct seller ही है अगर हम ही गलत companies का साथ देते रहेंगे तो हमारी network marketing industry को कभी भी हम एक futuristik industry नहीं बना पाएंगे तो ये हम सभी के हातों में है कि हम अपनी industry के लिए सही चुने और सटीक चुने और अगर बात करें हम कुछ reports की तो इंडिया में direct selling industry 2011 से 2012 तक almost double size हो चुकी है that is rupees 12,620 crore और अनुमान लगाया जा रहा है कि network marketing industry का size 4.8% compound animal growth के rate से बढ़ेगा और 2021 में ये industry बढ़कर rupees 15,930 crore सक पहुँच जाएगी और ये study असो चमने की है इसकी एक report the times of india में भी publish हुई थी उस article को भी आप check out कर सकते हैं इसका link भी हमारी इस video के description box में available है यानि अगर आप इस industry में हैं तो congratulations आपका भविश्य बहुत उजवल होने वाला है So आईए जानते हैं कि कैसा है future of network marketing जैसे कि आप सभी जानते हैं कि india is a developing country in this world हमारा देश साकारात्मक तरक्की की तरफ अग्रसर है और generations धीरे धीरे बदलाब की तरफ बढ़ रही है जैसे कि अगर हम 3 साल पहले की बात करें तो video calling is a very difficult task to do लेकिन आज की अगर हम बात करें तो ये करना बहुत आसान है आज video calling हर किसी को पता है कि कैसे की जाती है आज facebook पर हर व्यक्ति का account है हर किसी को पता है कि UPI payment कैसे करनी है क्योंकि आज plastic money का जमाना आ गया है आए और भी updates जानते हैं इंडिया बहुत तेजी से automation की तरफ बढ़ रहा है जिसकी होजा से बहुत सारी jobs तो create होंगी लेकिन बहुत सारी jobs खतम भी होंगी banking sector में HDFC और कैनरा बैंक्स रोबोट्स को लाँच कर चुकी है अपने banks में अगर आप डेली से हैं तो आप कनोट प्रेस के बारे में तो जानते ही होंगे वहाँ पे आप candy bank बाइ कैनरा bank वहाँ विजिट कर सकते हैं जहाँ पर candy नाम का एक software है जो कि रोबोट है वो आपको assist करेगा ये सिर्फ एक example था आईए एक और example देखते हैं Maruti Suzuki ने invent की है driverless car यानि आपको आने वाले समय में karts में driver नहीं मिलेंगे अगर आप देखना चाहते हैं तो Maruti Suzuki driverless car जिसका link भी मैंने आपके लिए इस वीडियो के description box में डाला है आप उसे देख सकते हैं ऐसे और भी बहुत सारी industries है जो automation की तरफ जा रही है और अगर आप बात करें jobs की तो ये बहुत बड़ा question mark है लेकिन आपको बिल्कुल भी निराश होने की दरूरत नहीं है because आपके पास एक बहतरीन option available है just to choose the right company for now and save your future because आने वाला जमाना network marketing और direct selling का ही है as per reports of KPMG and FIKI this industry will touch 625 billion INRs by 2025 and this is really a big amount तो अभी आपको बहुत कुछ समझ आ गया होगा इस वीडियो को देखकर की exactly direct selling का future क्या है और आपको क्यों direct selling companies को और industry को join करना चाहिए इस वीडियो को सभी लोगों के साथ जरूर शेर कीजेगा ताकि वो भी असलियत जान सके network marketing और direct selling industry के बारे में तो आज क्या आपने हमारे second episode में जाना from the history to the future of network marketing हमारे next third episode में आप जान सकेंगे that what is the correct way of doing network marketing network marketing की first series के अंदर complete 6 episodes है आज हम हमारा second episode complete कर चुके हैं next आगे 4 episodes और बाकी हैं जिनको आपको जानने के लिए सिर्फ हमारे चानल को सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना है ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक बहुत असानी से पहुंच सकें और आप से कोई इंफरमिशन मिसना हो आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए और अगर आपके कुछ सवाल है नेटवर्क मार्केनिंग इंडस्री से रिलेटेड वो भी आप हमसे पूच सकते हैं ताकि हम आगे आने वाली वीडियो में उन सवालों को कवर अप कर सकें अगर वीडियो पसंद आई हो इन हिट दे लाइक बटन तो इस दिव्या फ्रम जल्द हम फिर हाजिर होंगे असी कमाल की अमेजिंग वीडियो के साथ तिल देन गुडबाई जैन झाल